श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? आज मंगलवार का दिन है और आज प्रदोष का पावन पर्व भी है। आज भौम प्रदोष का पावन दिन है। भगवान शिव के साथ साथ भगवान हनुमान जी के भी हमें कुछ उपाय करने चाहिए ताकि हमारे जीवन से कर्जों से हमें मुक्ति मिले और मंगल ग्रह से जुड़े जो भी दोष हमारी कुंडली में हैं वो सब भी दूर हो जाएं। इसीलिए आज के दिन आपको केवल चौमुखी दीपक प्रज्वलित करना है और किस प्रकार से ये अद्भुत उपाय करना है आइए जानते हैं। पूज्य गुरुदेव की कथा सुन करके, समझ करके प्रयास करते हैं कि आप तक उनके दिव्य उपाय बिल्कुल सरल विधि से, सरल तरीके से पहुंचाए जाएं ताकि आप उन उपायों को सरलतापूर्वक कर सकें। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ज़रूर लिखें। देखिए, प्रदोष का पावन दिन और प्रदोष के पावन दिन पर भगवान शिव की जो पूजा आराधना करनी चाहिए वो विशेषकर प्रदोष काल में करना चाहिए। और आज प्रदोष काल का जो शुभ मुहूर्त रहेगा वो शाम को छः बजकर उनतीस मिनट से रात में आठ बजकर तिरपन मिनट तक रहेगा। अगर आप ये उपाय उस समय करते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो आप पूरे दिन में कभी भी कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको केवल दो उपाय बताने वाले हैं और ये दोनों उपाय आपके जीवन से कर्जों को दूर करेंगे और आपकी हर समस्याओं का जो आर्थिक संबंधित परेशानियां हैं वो सब दूर करेंगे। अगर मंगल ग्रह की स्थिति आपकी कुंडली में अच्छी होगी तो आपका जीवन बहुत ही अच्छे से गुजरेगा, आपको कभी भी आर्थिक समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ेगा। अगर वहीं मंगल की स्थिति खराब होगी तो आपको कई चीज़ों का सामना करना पड़ सकता है और होलाष्टक पर अभी तो नकारात्मक प्रभाव आपके ग्रहों पर पड़ता ही है, तो आपको उन्हें दूर करने के लिए ये उपाय तो आज के दिन ज़रूर करना चाहिए। सबसे पहला उपाय आपको क्या करना चाहिए, प्रदोष के समय आपको एक तांबे के पात्र में, ध्यान रखें तांबे के पात्र के अंदर या तो आप पानी भर के उसके अंदर गुड़ डाल दें और उससे भगवान शिव का अभिषेक करें, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या ओम नमः शिवाय का जाप करके। आज के दिन आप गन्ने के रस से भी अभिषेक कर सकते हैं, लाल मसूर की दाल डाल करके भी भगवान का अभिषेक कर सकते हैं, ग्यारह लाल मसूर की दाल डाल करके भी भगवान शिव का अभिषेक कर सकते हैं और अनार के रस से भी भगवान का अभिषेक कर सकते हैं। इससे आपके जीवन में कर्ज जो भी होगा वो सब दूर हो जाएगा। बहुत ही अच्छा उपाय है, भौम प्रदोष के दिन ही किया जाता है। देखिए, भगवान शिव के ग्यारहवें रुद्र अवतार हनुमान जी, तो आज हनुमान जी का एक अचूक उपाय आपको करना है। शाम को या सुबह, दिन में या रात में कभी भी आपको हनुमान जी के मंदिर में जाना चाहिए। वहाँ पर हनुमान जी के सामने ही आपको ये क्रिया करनी है। आपको एक लाल कपड़ा ले लेना है और उस लाल कपड़े के ऊपर कुमकुम से आपको स्वास्तिक बना देना है, ठीक है। अब आपको एक रुपये का सिक्का उस स्वास्तिक के ऊपर रखना है।
अब आपको क्या करना है, या तो आप गेहूं रख सकते हैं, साबुत गेहूं रख सकते हैं, लाल मसूर की दाल भी आप उसमें रख सकते हैं। दोनों में से कोई सी एक चीज़ आपको रखना है। अब आपको क्या करना है, यदि आपने गेहूं रखे हैं, मसूर की दाल रखी है, आप उसके ऊपर चौमुखी दीपक जलाएंगे। ध्यान रखिए, चौमुखी दीपक जो है वो चारों दिशाओं से आपके ऊपर जो भी कर्ज आ रहा है उसे दूर करने के लिए है। चौमुखी दीपक के अंदर आप या तो चमेली का तेल भर सकते हैं या तो आप घी भी भर सकते हैं। उसके अंदर आपको एक चुटकी लाल कुमकुम या गुड़ भी आप डाल सकते हैं। साथ ही साथ आज के दिन आपको आपके सीधे हाथ में दो लौंग लेनी है और अब आपको क्या करना है, दीपक प्रज्वलित कर देना है। अब आपको आपके सीधे हाथ में दो लौंग लेनी है और आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना है और उसके बाद आपको जय श्री राम जय श्री राम का जाप करना है 108 बार। अब जो लौंग है आपके सीधे हाथ में को आपको पैक कर लेना है, यानी कि मुट्ठी बांध लेना है और आपके हाथ के आगे आपके जो भी बड़े से बड़े कर्ज हैं वो आपको उस लौंग के अंदर बोल देनी है। अब आपको क्या करना है, वो जो दोनों लौंग है वो दीपक के अंदर आपको डाल देना है। अब वहीं पर बैठ करके अब आपको जाप करना है ओम नमो हनुमते आविशाय आविशाय स्वाहा। इस मंत्र का 108 बार जाप करने के बाद आपको जो ये दीपक है ये हनुमान जी के मंदिर में ही रख देना है और बाकी आपको लाल कपड़ा और उसके अंदर जो भी गेहूं और एक रुपये का सिक्का है उसे बांध करके भी आप किसी भी ज़रूरतमंद व्यक्ति को दे दें। इससे आपके जीवन में जो भी कर्ज होगा, बड़े से बड़ा कर्ज भी होगा, बहुत ही अचूक उपाय है, वो सब दूर होने वाला है। क्योंकि मंगलवार की प्रदोष के दिन अगर लाल चीज़ों का दान हम करते हैं तो इससे मंगल ग्रह की स्थिति मजबूत होती है और हमारे कर्ज जो हैं वो दिन पे दिन कम होते जाते हैं। तो इसलिए इस उपाय को ज़रूर करेगा। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आ रही हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।